नमस्कार, मेरा नाम रूची बाच्वेई है, प्रियर शिक्षारतियों आज हम लोग इस वीडियो व्याख्यान में M.A. हिंदी के प्रश्न पत्र, भाषा विज्ञान, हिंदी भाषा एवं लिपी पर बाचीत करेंगे जैसर कि आप स्लाइड में देख रहे हैं, M.A. हिंदी के प्रथम वर्श के पहले सेमिस्टर के पार्थिक्रम M.A. हि एक सो तीन तथा M.A. दुटी वर्श के पार्थिक्रम M.A. एक सो चौदै का परिश्यात्मक अध्यान आज हम लोग करेंगे ये दोनों पार्थिक्रम पहले M.A. हि एक सो तीन के रूप में समलित रूप से एक ही पेपर के अंतरगत पढ़ाये जाते रहे हैं, जिसका नाम भाषा विज्ञान, हिंदी भाषा एवं लिपी था आज इस लेक्चर में इस पूरे पार्थिक्रम पर करम्शा चर्चा होगी, जो एक से अधिक व्याख्यानों तक भी विस्तरित हो सकती है इस पार्थिक्रम की अनेक इकाईयों को मैंने विगत वर्ष, हिंदी भाषा, इतिहासो वर्तमान नामक, रश्नपत्र के अपने वीडियो लेक्चर में सम्हिलित करके बताया था इसलिए यहां उनकी पुन्रावृत्ति ना करते हुए आगे उससे इतरिकाईयों पर चर्चा करेंगे और इसके बाद अन्य व्याख्यान में हिंदी सनरचना पर भी प्रकाश डाला जाएगा यहां हिंदी सनरचना से केवल देवनागरी लिपी और मानवी करण की संक्षिप्त चर्चा करेंगे जैसा कि स्लाइड से इस पष्ट हो रहा होगा इस पूरे विशय को तीन भागों में बाट कर व्यवस्ति डंग से अध्यन किया जा सकता है भाषा विज्ञान के सिध्धान्त, हिंदी भाषा इतिहास व वर्त्वान तथा हिंदी सनरचना अब आगे की स्लाइडों में क्रमशा इन विशयों पर इन तीन भागों पर अलग-अलग बिंदु दिये गए हैं जो कूल मिलाकर भाषा विज्ञान हिंदी भाषा इंगलीपी के पूरे पाठिकरम का प्रतिनिधित्तु करते हैं पाठिकरम विस्तार अधिक होने के कारण अभी इस चरण में अधिकांश्ता पहले भाग पर चर्चा प्रारम की जा रही है आप सभी शिक्षारतियों से मेरी अपेक्षा है कि अपने प्रश्निपत्र का पाठिकरम आप अपने साथ सामने रखकर या व्याख्यान सुन रहे होंगे तो शुरू करते हैं पहले खंड भाषा विज्ञान के सिद्धान से स्लाइड में जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें जो भाषा की पर भाषा संप्रेशन का सुरूप और भाषिक इकाईया हैं इन पर मैंने पहले आपको बताया हुआ है वसे भी आप सब जानते ही हैं कि मानव समाज में भाषा भावों की अभिव्यक्ति तथा वैचारिक आदान प्रदान का माध्यम है हम कह सकते हैं कि मानव अपने भावों को अभिव्यक्त करने के लिए जिस सार्थक मौखिक साधन को अपनाता है वह भाषा है इसे के माध्यम से सामाजिक अंताक्रिया संभव होती है अब आते हैं भाषा के सुरूप और विशेष्टाओं पर भाषा की प्रकृति और सुरूप ने धारित करने वली विशेष्टाओं अनेक हैं यथा भाषा पैत्रिक संपत्ति नहीं है भाशा अर्जित संपत्ति है भाशा आध्यांत सामाजिक वस्तु है भाशा परंपरा है व्यक्ति उसका अर्जन कर सकता है उसे उत्पन नहीं कर सकता भाशा का अर्जन अनुकरण द्वारा होता है भाशा परिवर्तन शील है भाशा का कोई अंतिम रूप नहीं है भाशा का प कि तान किसी देश विशेश के जिवासियों में बोली जाती है तो एक यह देश होता है भगुलिक सीमा होता है। कोई भाषत किसी विशेश कालगंड में बोले जाती, जो उसकी местmäßig सीमा होती है, भाषत सामाजिक गृष्टी से इस्तरत होती है, इसका तात फरे है कि सामाजिक गृष्टी से जो सामाज केगा इस्तर होती है, जैसे जो पड़े लिखे प्रतियर्ट भाषा इस्त अंतर होता है वायस्कों की वाषा में अंतर होता है तो प्रतियर्ग भाषा सामाज W गृष्ष ते इस प्रतिक भाषा की सनरचना अलग अलग होती है जैसे हात शब्द संस्कृत मैं हस्त था फिर प्रम्षा हत्थ हत्थ हाध हादी होते होते हिंदी में हाथ हो गया भाषा इस्तूलता से सुक्ष्मिता और अप्रहडता से प्रहडता की ओर चलती है भाषा सयोगा अवस्था से वियोगा अवस्था की ओर जाती है जैसे संस्कृत में रामा गच्छती था और हिंदी में राम जाता है कहा जाता है भाषा इस्तिरी करण और मानकी करण से प्रभावित होती है हर भाषा का इस्पस्टता है'dा इसके इसफश्टता इंज है कि कुछ अन्य вд!」 इसका इजी स्चिया इनास परकी के कुछ नमढट इसकी क्लेकित को इसपश्ट करती हैं लेकिन भाषा की सबसे मात पूर्ण विचेश्टा यह है कि वो समाज से पूर्टा जुड़ी हुई होती है क्योंकि भाषा का व्यवहार करने अला मनुश्य समाज की ही एक एकाई है और वो समाज में रहकर ही भाषा का प्रयोग करता है जब हम भाषा के समद में विचार करते हैं तो सभावता यह प्रश्ण उठता है कि भाषा की उत्पत्ती कोई कैसे वस्ता मानव एक चिंतनशील प्राणी है उसमें बुद्धिता तो अन्य प्राणियों की तुलना में विशिष्ट था इसलिए वो भाषा की रचना कर सका किस इसी दोनी विशेश से किसी वस्तु अत्वाकार का संबंध जोड़ना यह व्यापार पश्ण और मानव दोनों में देखा जाता है और वहीं से भाषा की उत्पत्ती आरण होती है भाषा की उत्पत्ती के इस प्रश्ण कर प्राचीन काल से विचार होता रहा है और इस बार्षा बिज्ञान के परिभाषा, विशयशेत्र अधिन पधितियूं की और बढते हैं भाशा विज्ञान को प्रारम में comparative grammar या philology का नाम दिया गया इसे science of language भी कहा गया आज इसके लिए सरवादिक प्रचित शब्द linguistics है भाशा विज्ञान के अर्थ में इस शब्द कब्रोग सबसे पहले फ्रांस में हुआ था भाशा विज्ञान के समझें पर विभीन परिभाशा हैं दी गई हैं जिनसे यह हस्पष्ट हो जाता है कि भाशा विज्ञान भाशा का विज्ञान है जिस प्रकार विज्ञान में तथ्यों का क्रमबद विवेचन होता है और उनके आधर पर निश्कर्ष निकाले जाते हैं उसी प्रकार भाशा विज्ञान में भी नियम बद रूप से मानो भाशाओं का अध्यान होता है और उसके आधर पर सिध्धान प्रतिपादित किये जाते हैं इस प्रकार भाशा विज्ञान के अध्यन की पध्धती वैज्ञानिक है, भाशा विज्ञान के सुरूप पो समझने के लिए और उसकी एक सरवान पूम एवं सटीक पर भाशा देने के लिए उसके अंतरगत आने वाले विशे, उसकी शाखाओं तता अंगों और अध्यन कुछ तो मुख्य हैं और कुछ गौण हैं, भाशा विज्ञान के मुख्य अंग विभागया शाखाएं हैं, प्रोक्ति विज्ञान, वाक्य विज्ञान, रूप विज्ञान, अर्थ विज्ञान, शब्द विज्ञान और धोनी विज्ञान, और इन सब के अध्यन के कई र पुलनात्मक, व्यतिरेकी तथा सैध्धांतिक आदि भाशा विज्ञान के अन्य बौड अंग विभाग या शाखाएं हैं लिपी विज्ञान, भाशा के उत्पत्ति, भाशाओं का वर्गी करण, भाशा भूबोल, भाशा कालकरम विज्ञान, भाशा कर आधारित प्रागयत से किया जाता है, जिने हम इसकी अध्यन पध्धतियां क्या सकते हैं, जैसे तो भाशा विज्ञान के अध्यन पध्धतियां हैं, सामान्य भाशा विज्ञान, वननानात्मक वाशा विज्ञान, एककालिक भाशा विज्ञान, बहु कालिक भाशा विज्ञान, तुलनात्मक अब आते हैं सकी अध्यान ग्राव कि शूख को City लेकिन उस अर्थ में नहीं है जिस अर्थ में गणिती कि रसाय ना दी लेकिन ज्यान पूर 거죠 कर्ण भाव की नित्त्वा नहीं पाए जाती यजिसे राजनीती विग्ञान मनव विग्ञान समाज-विग्ञान आदे इस दृष्टी से हम कहते हैं कि भाषा विज्ञान विज्ञान तो है किन्तु उस सीमा तक नहीं जितना की गणित आदी विशे हैं अब कला के प्रेशन पर विछार करते हैं बहसा विज्यान ललित कला या उपयोगी कला में कला का जो अर्थ है उस अर्थ में तो कला नहीं है किन्तु B.A. या 8 फेकल्टी में कला का जो विस्तृत अर्थ है उस दृष्टी से कला है आजकल ज्ञान के शेत्रों को प्रहा तीन वर्गों में बाटा जाता है भाधिक विज्ञान, समाज विज्ञान और मानविकी भाषा विज्ञान इन तीनों की सीमाओं में पड़ता है ध्वनी के संप्रेशन की दुष्टी से उसका संबन्त भाधिक विज्ञान से है पूर्ण संबंध है जैसे व्याकरण, साहित्य, पनोविज्ञान, शरीर विज्ञान, भूगोल, इतिहास, बहतिक शास्त्र, तर्क शास्त्र, मानोविज्ञान, दर्शन आदी। इन सभी विश्यों का ज्यान भाशा विज्ञान के ज्यान के लिए आवश्यक है। साथ ही भाशा विज्ञान भी इनके ज्यान को परिश्क्रित और सम्रिद्ध करता है। उपर उत्वणन से हम देखते हैं कि भाशा विज्ञान के अध्यन का महत्यों उप्योगिता भी इसपरिश्ट हो जाती है। अब आते हैं भारत में भाषा चिंतन की परंपरापर. अनेक शास्त्रों और विज्ञानों की भाती, भाषा सम्मंदी अध्यन भी हमारे देश में अत्यन प्राचीन काल से होता आया है. भाषा विज्ञान की अध्यन का इतिहास प्राचीन और आधुनिक दो वर्गों में विभाजित किया जा सकता है. प्राचीन अध्यन का काल वैदिक काल से लेकर सत्रमी सधी तक है, आधुनिक अध्यन का आरंप 19 सधी के मध्य से होता है. प्राचीन अध्यन को देखते हैं भारत का प्राचीनतम साहित्य वैदिक साहित्य है भाषा के समन्द में चिंतन का आरंब भी वहीं से होता है वैदिक सहिताओं के बाद मुखिता ब्रामण ग्रंतों और आरंणेकों में भाषा समन्दी अध्यन के संकेत मिलते हैं विशेश रूप से एतरय ब्रामण इस दृष्टी से उलेखनी है इसके पश्चात पद पाठ में व्यदिक सहिताओं को पद रूप में प्रस्तुत किया गया भाषा का पेक्षाकत अधिक व्यज्यानिक अध्यन इसके बाद शुरू हुआ व्यदिक स्वरों शब्दों तथा वाक्यों की शुद्धता के लिए प्रतिशाख्य और अनुक्रमनी की रचना की गई प्राचीन काल में व्यदिक सहिति के संडक्षण और उसकी व्याक्या के लिए छेह वेदांगों का अध्यन होता था शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, चंद, ज्योतिश इनमें से कल्प और ज्योतिश को छोड़कर अन्य चारों अंग भाशा से ही संबंदित थे उससमें व्यदिक शब्दों के अने एक संग्रह बनाए गए जिनमें उनका अर्थिस्पष्ट किया हुआ रहता था इन संग्रहों को निधंटू कहते थे आज केवल एक ही निधंटू उपलब्ध है निरुक्त ग्रंत निघंटु की व्याक्षा के लिए उस समय चलते थे जिनमें सबसे प्रसिद्ध यास्क का निरुक्त है और आज केवल यही उपलब्ध है यास्क आटिन सदी इसा पूरुब में हुए थे इनके निरुक्त में अनेक पूरुवर्ती एवन समवर्ती व्याकरण संप्रदायों एवन व्याकरणों के नाम तथा उद्धरण दिये गए हैं जिनसे उस समय तक के भाषा संबंदी अध्यन पर प्रकाश पड़ता है इस प्रकार दिरुक्त भाषा विज्ञान और अर्थ विज्ञान का प्राचिन तम प्रामानिक ग्रंथ है वेद के चैय अंगों में व्याकरण को सबसे अधिक मात्पूर माना गया है व्याकरण के विशे में कहा गया है व्याकरियंते शब्दाह अनेन इति अर्थात शब्दों के विशलेशन से संबंदी शास्त्र का नाम ही व्याकरण है जिन विश्यों को आजकल भाषा विज्ञान में विवेचित किया जाता है उन सबका विवेचन पहले व्याकरण में ही किया जाता था प्राचीन गंदों में लगबग 50 वयाकरणों का उल्लेक मिलता है पाणिनी के पूर्व के व्याकरण संब्दाय के जनक आपिशली तथा काशकृत्सन माने जाते हैं भाषा विज्ञान के तिहास में पाणिनी का अनमितामिस्थान है उन्हें दि विश्व का सबसे बड़ा वयाकरण माना जाए तो भी अत्यूप्ती न होगी पाश्यातिवी द्वानूं ने भी इस बात को मुप्त कंट से स्विकार किया है पाणिनी का इस्तितिकाल पाचवी सधी इसापुरु के आसपास का है वे तक्षिशिला के पास इस्तित चालातुर नाम ग्राम के निवासी थे उनका प्रमुक व्याकरण गरंथ अश्टा ध्याई है जो 14 माहेशर सूत्रों पर आधारित है इन प्रत्याहर सूत्रों में वेदिक और लौकिक संस्कृत का संपूर्ण वण समामनाय सन्निविष्ठ है इस्थान, करण और प्रेत्न के उनसार ध्यों को वरगी कृत करके पाणिनी ने इन 14 सूत्रों में प्रस्थूत कर दिया है संदी के सूत्रों द्वारा पाणिनी ने धोनी रिवर्तनों का व्यापक और निरप्रवाद निरूपन किया है धोनियों के संदिकर्ष के कारण किस प्रकार आगम, विकार, लोग, आधी होते है इसका पानिनी ने जो निरूपन किया है, वो केवल संस्कित भाषा के लिए ही लागू नहीं है, वो इतना व्यापक और वैज्ञानिक है कि किसी भी भाषा पर लागू हो सकता है। पानिनी व्याकरण को ही आधार बना कर रचे गए हैं। अस्त्री ग्रंतों में भी भाषा संबंदी विवेचन मिलता है, जैसे आनन वर्धन के धुन्यालोक, ममट के कावे प्रकाश और विश्वनात के साहित दरपन आदी में। उपरिक्त विश्वेचन से यह इसपष्ट होता है कि प्राचीन काल में भारत में विभिन विद्वानोद्वारा भाषा पर परियाप्त विचार किया गया है और भाषा विज्ञान के लगबग सभी अंगों को इसपरश किया गया है। उसे भाषा विज्ञान का स्वतंत्र विशय मानकर महत तो नहीं दिया गया। बारत में आधुनिक अध्यान जो भाषा विज्ञान का है उसको देख लेते हैं। आचर देवेन नाच शर्मा का कहना है यह विचेत्र विरोधाभास है कि यूरोप में भाषा विज्ञान के अध्यान का आराम संस्क्रित के अध्यान और परिज्ञान से प्रेरित हुआ और भारत में यूरोपी प्रभाव के फलसुरूप। वस्ता लंबे समय तक पराधींता के कारण भारतियों में हींता इस तरह से बधमूल हो गई कि उन्हें अपना सब कुछ तुछ प्रतीत होने लगा इसलिए यूरोपी चिंतन को गौरव मिला। भाषा विज्ञान के शेत्र में आदुनी कार्म में पाश्याति विद्वानों का ही कार्य सबसे पहला कार्य माना जाता है जिनमें भारत में भाषा विज्ञानिक चिंतन के लिए काल्ड विल, जौन बीन्स, केलॉग, हार्निले, ग्रियरसन, ट्रंप, जीूल ब्लाक, रैल भाषा विज्ञान को पाल भंडार कर हैं, भाषा शास्त्री दृष्टी से इतिहा सें पुरातत्तो वेत्ता, गौरी शंकर हीरा चंद्र ओजा की लिपी, विश्यक, उस्तकें, महत्पून हैं, कामताप साथ गुरु के व्रसिदुकृती है हिंदी व्याकरण, जिसमें किया गया है, इनके तरित भारती आधुनिक भाषा विज्ञानिक चिंतन के शेत्र में, डॉक्टर मंगल देव शास्त्री, डॉक्टर कपिल देव विवेदी, डॉक्टर सुनीती कुमार्चे टर्जी, डॉक्टर धीरेंद वर्मा, चंद धर शर्मा गुलेरी, पद्म देना, डॉक्टर उदर नाराण तिवारी, घर देव बाहरी और भोलाना तिवारी आधी के नाम प्रमुक हैं, भारत में भाषा चिंतन की पाश्चाति परंपरा पर आते हैं, यूरोप में अन्य सभी उश्यों की भाषा के अध्यनकारं भी यूनान में हुआ, भाषा चिं सुकरात, प्लैटो, अरस्टू तथा डिओनिसियस थ्रेक्स आधी ने भाषा के संबंध में अपने विचाल तथा अध्यन को प्रस्तूत किया, इस यूग में डिओनिसियस थ्रेक्स ग्रीक भाषा के प्रतम वयाकरन थे, जिन्हों ने ग्रीक HEY व्याकरन बनाया, इस काल मे उरोप में भाषा चिंतन सोतंत्र विशय की रूप में नहोंकर एक प्रासंगिक चिंतन के रूप में जहां-तहां मिलता है। मध्यकाल भाषा चिंतन के शेत्र में यूरोप में इस यूग का आरंब 18 शताब्दी से माना जाता है इसे भाषा विज्ञान का निर्माण यूग कह सकते हैं इस कालखंड में अनिक विचारकों इन चिंतकों ने भाषा समन्दी कुछ मौलिक समस्याओं के समाधान की चेश्टा की जिनमें भाषा की विपत्ति प्रमुख है रूसो, कॉंदिलाक, योहान गौट्फ्रीड हर्डर, येनिश, सरपल्लस आदी इस यूग के प्रमुख विद्वान थे जिनोंने भाषा के विविद आयामों पर शोध कारे किया इन सभी विद्वानों का यह मानना था कि भाषा इश्वरी देन ना होकर मानवी आवशक्ता के परणाम सरूप उपन हुई है आदुने काल मद्य काल भाषा विज्ञान की धारणा का आरम भी क्यूप था और उस समय भाषा विज्ञान की स्वतंत शाखा के रूप में अस्तित्त में नहीं आया था अन्य शास्त्रों की चर्चा के प्रसंग में भाषा विज्ञानिक प्रसंगों की भी चर्चा कर दी जाती थी आदुने काल अर्थात 19-वी सदी में आकर भाषाशास्त्र ग्यान की एक स्वतंत्र शाखा के रूप में पतिष्टित हो गया है और भाषाशास्त्र ग्यान के अधिन ने एक मिश्चित रूप राप्त किया इस काल के उलेखनी विचारक कोर्दो, सर विलियम जोन्स, हेंडरी थॉमस कोलब्रुक, फ्रीडरिक वान शलेगल, विल्हम वान अहंबोल्ट, रासमस रास्क, याकोब ग्रिम, गेओर्ग कूर्टियस, फ्रेडरिक मैक्समूलर आदी है इसके बाद नव्वे वयाकरणों का यूग आता है पाश्याते भाशा चिंटन की परंपरा में 19 सदी के तीसरे चरण से नव्वे वयाकरणों का यूग आया ग्रासमान, वर्नर, अस्कोली, ये स्परजन आदी इसी समय के भाशावज्ञानिक रहे हैं इनके तरिक्त सस्यूर, स्वीट, ब्लूमफील्ड, चौमस्की आदी भी नव्वियुक के विद्वान हैं हम कह सकते हैं कि पाश्याते भाशा विज्ञान का आरंबु जर्मनी में हुआ जहां से उसका शेत्र पश्चिम के और बढ़ता गया जर्मनी से फ्रांस, फ्रांस से इंग्लेंड और इंग्लेंड से अमेरिका आद भाशा विज्ञान की सभी शाखाओं पर सबसे अधिक काम अमेरिका में हो रहा है फ्रांस के भाशा विज्ञानिकों सस्यूर का तथा अमेरिकी भाशा विदों Bloomfield और Chomsky का उलेखनी महातो शेत्र में है इनका थोड़ा थोड़ा परिशे जानना भी आवशक है संद्रचिनात्मक भाषा विज्ञान के बारे में इस संदर में हम देखते हैं 19-वी शताबदी का अंतो और 20-वी शताबदी का प्रारा बुख संद्रचिनात्मक भाषा विज्ञान के उदय का समय है जिसके प्रवर्तक फ्रांस के भाषा विज्ञान के तौर पर गूप देने वाले अमेरिकी भाषा विज्ञानिक Bloomfield है फदिनांद दा सस्रूर ने संद्रचिनावादी चिंटन का परम किया उनके समय तक भाषा विज्ञान के शेत में अधिकतर एतिहासिक और तुलनात्मक भाषा विज्ञान पर ही काम हुआ था सस्यूर ने भाषा के अधिन के लिए सद्धान्तिक आधार निश्चित करने की दिशा में महत्पूर्ण कदम उठाया जिससे उन्नीशु शताद्धी के अंतिम चरण में विवर्नात्मक भाषा विज्ञान का सूत्रपात हुआ सस्यूर भाषा को एक स्वधा पूंड विवस्था मानते हैं इस अंदर में वे वाक की संकल्पना को प्रस्तूत करते हैं इस प्रकार उनके अंसार भाषा पृतिकों की विवस्था है जिसमें अर्थ और धोनीबिम्पों का सहयोजन है सस्यूर भाषा विज्ञान में इन प्रतीकों के अध्यन पर बल देते हैं लियोनार्ड ब्लूमफिल्ट पर चर्चा करते हैं सस्यूर के बाद बीसवी सदी में विवरणनात्तिक भाषा विज्ञान को व्यवस्थित रूप ब्लूम फिल्ड ने प्रदान किया, उन्होंने कहा कि भाषा समाज में विचारों के आदान प्रदान का माध्यम है, यह एक सामाजिक व्यवहार है, उनका मानना है कि लिखित र संदचना या विवस्था की चर्चा की शित्र में, उन्होंने धुनियों से लेकर वाक के तक संदचना का एक अधिकरम इस्थापित किया है, इसलिए उन्हें संदचना अत्मक भाषा विज्ञान का जनक कहा जाता है, ब्लूम फिल्ड कहते हैं कि भाषा की कोई भी रचना ह व्याकरनिक इकाईयों तथा शाब्दिक इकाईयों के विश्लेशन से हम हर भाषा की हर रचना का विश्लेशन कर सकते हैं, इसके लिए मन में अंकित या उक्ति के मूल में विद्धिमान अर्थ को जानने की आवशकता नहीं है, ब्लूम फिल्ड का या सिध्धान्त एक ही क इसे वर्णात्मक भाषा विज्यान भी कहते हैं, इसने भाषा शिक्षन को भी बहुत प्रभावित किया है, अब आगे देखते हैं, चौमस्की तथा रूपांतरन निश्पादन व्याकरन, चौमस्की पोलेंड मूल के अमेरिकी भाषा विज्यानिक हैं, ब्लूम फिल्ड इसे वर्णात्मक भाषा विज्यान की प्रतिक्रिया सरूप उन्होंने परिणामी भाषा विज्यान का जंडा उंचा किया, वे मनोवाधी उपागम पर बल देते हैं, उन्होंने रूपांतरन निश्पादन व्याकरन का प्रभर्तन किया, चौमस्की भाषा की स्रीजिनात मक्तापर अधिक बल देते हैं। उनका मानना है कि भाशा मातर व्योहार नहीं नियम बद्ध व्योहार है। व्यक्ति भाशा सीखने की अपनी जन्मजाद प्रगृत्ति के खारण भाशा को सुनता है। भाशा का मन में विश्लेशन करता है और भाशा के नेमों को आत्मसात कर इन्ही मन में अंकित नीमों के आधार पर वह भाशा के सही और ग्राहे वाक्यों का उत्पादन करता है और उन्हें पहचानता है। इस संप्रदाय के करण भाशा अरजन भाशिक दोशों का विशलेशन आधी विशय शेत्रों में भी नई यूग का सुत्रपात हुआ और आध भी इसमें अनेक नई तक्निकें जोड़ती जा रही हैं। सभी का अध्यन संभव नहीं है। इसलिए अध्यन किशुविधा के लिए भाशा वे अध्यानिकों ने संसार के भाशाओं को कुछ वर्गों में विभाजित किया है। विष्व की भाशाओं का वर्गीकाण मुखिता दो प्रकार से किया गया है। एक तो आकृती मुला कवर्गीकाण जिसमें भाशाओं को संबंध तत्तो, पद रचना या रूप रचना की समानता के आधार पर वर्गीकृत किया गया है। आकृती मुला की स्वर्गीकाण को रूप आत्मक वर्गीकाण भी कहते हैं। आयोगात्मक भाशाओं वे भाशाओं हैं जिनमें शब्दों में उपसर गया प्रत्या आधी जोड कर वाक्य में प्रयूक्त होने योगी रूप नहीं बनाया जा सकते। वाकि में शब्द की इस्थिती से ही इनमें अर्थ का निरड़े होता है। इसी करण इन्हें इस्थान प्रधान भाशाओं भी कहते हैं। जैसे चीनी एक अयोगात्मक भाशा है। अफ्रीका की सूडानी, एशिया की बर्मी, तिबबती आधी भाशाएं भी इसी प्रकार की हैं। इस प्रकार की भाशाओं में संबंध तत्यों तथा अर्थ तत्यों आधी का योग होता है। और इस योग के कारण उसके कहीं भी रखने पर उसका अर्थ अपरिवर्थित रहता है। उदाननार्थ राम, बान, रावन, तथा हन अर्थ तत्व हैं। इन में लगी हुई विभक्तियां संबंध तत्व हैं। इन दोनों के संयोग से शब्द, निश्पन हुए हैं। जिनका अर्थ इस्थान बेद होने पर भी निश्यत और अपरिवर्थित रहता है। जैसे रावनम हंती रामह बानेन या बानेन रावनम हंती रामह करने पर भी अर्थ वही निकलता है। इस प्रकार के योगात्मक भाषाओं को पुना तीन वर्गों में विभाजित किया गया है। प्रश्लिष्ट योगात्मक और श्लिष्ट योगात्मक भाषाओं में संबन्ततों और अर्थ ततों नीर शीरवत अभिन्ण रूप से एक दूसरे से ऐसे जुड़े रहते हैं कि उसे अलग करना तो दूर अलग से पहचानना भी मुश्किल होता है प्रश्लिष्ट योगात्मक भाषाओं के पुना दो रूप होते हैं पूर्ण प्रश्लिष्ट और आंशिक प्रश्लिष्ट असलिष्ट योगात्मक भाषाओं को देखें तो इस वर की भाषाओं में संबन्ततों और अर्थ ततों एक दूसरे के साथ तिल तंडूल के समान जुड़ता है मतलब दोनों यूग तो होते हैं तब भी इस पर शुरूप से दिखाई देते रहते हैं तुर्की इस वर की प्रतिनिदी भाशा है इस वकार की भाशाओं में प्रत्य या संबंध तत्यों कहीं अर्थ तत्यों से पहले आता है कहीं मध्य में आता है और कहीं अं लगता है इसे आधार पर इंद 20 व्टाफमक फ्रीश्ड क्नदव में नहीं हो जाता है। काताला, तीन अक्षरों की धातु है, उसका अर्थ है मारना, कतल करना, तो इसमें अगर कातिल कहा जाए तो अर्थ है मारने वाला, मक्तूल कहा जाए तो उसका अर्थ है जिसका कतल किया गया हो, तो एक काताला में ही जब संबंत तो जुड़ जाता है, तो उसके अलग- निकलने लगते हैं ऐसे संस्क्रित भाषा को देखिए वेद है तो उससे वैदिक बना वेदग्य बना यह भी इसी प्रकार का उधार होने है प्रहा सामी हामी तथा भारोपी परवार की भाषा है स्विष्ट योगात्मत वर्ग के अंतगत आती हैं जो सरवाधिक उनत भाषा अब युद्धान मैंने दिया ही अंतर मुखी भाषाओं के दो रूप संवगात्मक और व्योगात्मक हैं तो मतलब यह सामी हामी भाषा है जो है प्रारम में संवगात्मक थी प्राचीन भाषाओं में लेकिन अब इनकी प्रकृति व्योगात्मकत के और बढ़ रही है अर बारुपी परिवार की भाषाओं इसी वर्ग की हैं इनके भी दो भेट के जा सकते हैं सहुगात्मक और व्योगात्मक भाषाओं अर्था प्राचीन इनमें जो भाषाओं थी उनमें सहुगात्मक भाषाओं पाई जाती थी जैसे संस्क्रित और व्योगात्मक भाषाओं म इस प्रकार से यह भाशाओं का आक्रिती मुलक वर्गी करण है भाशा परिवर्तन या भाशा विकास के कारण और दिशाएं इस पर भी खोड़ी चर्चा करते हैं भाशा में परिवर्तन या विकास होना किसी भाशा की जीवनतित्ता का प्रमाण होता है भाशा का परिवर्तन उसके धोनी, शब्द, रूप, अर्थ तथा वाग्य पांचों रूपों में होता है इस परिवर्तन के अनेक कारण होते हैं गिन में कुछ भीत्री कारण होते हैं और कुछ बाहे कारण होते हैं भाशा परिवर्तन के भीत्री या अभिंतर कारणों के अंतरगत अपून शवन, अपून अनुकरण, प्रयोग से घिस जाना, जैसे संस्कृत के कारक्षिन हिंदी में करीकरे लुक्त हो गए हैं, अगला है बल प्रयोग या बला घात, जैसे अब ही, अभी, सब ही, सब ही, प्रयत्न लाधो, ये भी भाशा परिवर्तन का एक कारण है, मतलब प्रयत्न की लगुता, अधिक सुविधा हो बोलने में, इस प्रकार से शब्दों को बोलने से भी भाशा परिवर्तन होता है, तो प्रयत्न लाधो कारण भाशा परिवर्तन अनेक तरह से होता है, इसकी अनेक दिशाएं हैं, जैसे आगम, लोप, विकार, विपर्य, समी स्वरभक्ति आदि इनके खार नेखतने लेखते हैं आगम के लिगांगंको दाने जैसे स्कूल इसको सुद्धापुर्वक्न सकते हैं इसलबी इसलबड़क्ति तो सुद्धा होती है इस साथ सदoken दीड घृणी परिवर्वषंए सब्सकते हैं इसी में लोप भी होता है जैसे जेष्ट शब्द जेट हो गया इश्मशान को मसान कहा जाने लगा विकार उचारण की सुधा के लिए धुनी का बदल जाना विकार के अंतरगत आता है जैसे शाक साग हस्त हाथ मध्यम मज्जिम मजला विपर्य बोलने की तेजी और अपुन शब्ण के करण विपर्य हो जाता है दुनियों का अमरूज जैसे अर्मूद हो जाता है लकनव नकलह हो जाता है जल्दी बोलने में कभी कभी समीकरण जब दो धोनिया पास रहने से समान हो जाती है तो समीकरण माना जाता है ये दो तरह का होता है पूरोगामी समीकरण जिसमें पूरवर्ति धोनी परवर्ति के समान हो जाती है जैसे कर्म का काम हो जाना दुग्ध का दूध मुद्ग का मूग पश्चिगामी समीकरण जब परवर्ती धोनी, पूर्वर्ती धोनी के समानों जाती है, जैसे अगनी का आग होना, पुत्र का पूत, रात्री का रात, संस्कित और हिंदी में संधी के जो विस्त्रित नियम हैं, वे मुख्यता समी करण के ही रूप भेद हैं, विशमी करण, जब दो निकटस्ट गुन में जब कभी जीव को असुइधा होती है, तो उनके बीच में कोई स्वर रख दिया जाता है, इसे स्वरागम कहते हैं, या स्वर्भक्ती कहते हैं, जैसे मूर्ती, मूरत, इस्नान, सनान, इस्मर्न, सुमिरन, कभी-कभी जान बूज कर या नवीनिकर्ण की प्रजित्ती के आधार का परिवर्तन कर दे जाते हैं, जैसे कॉमेडी का कामदी, प्रेजडी का त्रासदी, एकेडमी का अकादमी और टेकनीक का तकनीक आदि, जाती है मनुवर्ती, एक जाती के दूसरी जाती के संपर्क पे आने से मनुवर्ती में अंतर के कारण भी भाशा में परिवर् इसके उतरगत भागोलिक परिवेश, एतिहासिक प्रभावव, साउतिक प्रभाव, साहित्तिक प्रभाव, साहितिक प्रभाव, साधिष्या आधि बाते आती हैं. भागोलिक परिवेशन परिवर्तन होने से भाषयों परिवर्तन के उधारों बहुत हैं, जिसे जहाँ पर बहुत कठिन जीवन है लोगों का, वहाँ पर हूर्धन वानों की और महाप्राणवानों की प्रधानता होती है, तो वहाँ भाषा कोई भी भाषा होगी उसे महाप्र प्रभावर विदेशी आत्रमनों राजनीतिक परधीनता और व्यापरिक संबन्नों के कारण भाषा में एत्यासिक दुष्टिकोर से परिवर्तन आते हैं और नई भाषा का विकास होता है यह एत्यासिक प्रभाव है हिंदी में हजारों शब्दाज ऐसे हैं जो विभिन भाषाओं के हैं अर्भी, फार्सी, तुर्की और अंग्रेजी के नेक शब्द हिंदी में ऐसे घुल मिल गए हैं क्योंने सैसा विदेशी मानना कठिन है यसे अंग्रेजी के स्कूल, कॉलेज, कप, प्लेट, पोर्टल, स् चूतियों के सम्मिलन से भाषा पर प्रभाव पड़ता है और नए शब्द जुड़ते हैं आगत धोनिया भी हिंदी में सांस्कृतिक प्रभाव के कान आ गए हैं जैसे मरेजी का ओ, फार्सी के क, ख, घ, ज, फ, आदि, साहितिक प्रभाव, जिस भाषा का प्रयोग साहिति ने होता है, वो अभी उत्तर-उत्तर सम्रिद्ध होती जाती है, साद्रिश्य, भाषा में कुछ शब्द दूसरे शब्दों की साद्रिश्यता पर भी बन जाते हैं, जैसे पाश्याति के साद्रिश्य पर पौरवात्य चल रहा है, एक दर्श, दौादर्श के साद्रिश्य पर एकादश हो गया है आदी आदी भाशा के विकास के संबन में अंतिम बात यह कह देनी आवश्यक है कि विकास का अर्थ किवर आगे बढ़ना या परिवर्तन है भाशा परिवर्तन भाशा विकास का सूचक है उसके उतकर्श या अपकर्श का नहीं कुछ लोग भाशा की सम मुझा हो के बारे में बात परे था और पहार्आ परिवर्टन थो सब्दों के सब्दां वह Pavशनी को मुझा बल का डिक्र अपशा के कारं मंला एक लिह दक्icus घ्रकावन्म invec नम्रता प्रदर्शन, मूल समगरी के आधार पर वस्तु का नाम, निर्मान क्रिया के आधार पर वस्तु का नाम, शब्द का एक भासा से दूसरी भासा में जाना, जान बूज कर नए अर्थ में प्रयोग, अशोभन के लिए शोभन भासा का प्रयोग, अंध विश्वास, अर्थ परिवर्तन के बहुत से कारण होते हैं जिनका डिटेल जिनके बारे में विस्तार से आपको सामगरी में मिल जाएगा और इसके तरीक जो संदर पुष्टक में बताऊंगी उसमें मिल सकता है अर्थ परिवर्तन के दिशाएं हम लोग देखते हैं ये कितने तहीके से होता है तो ये अर्थ विस्तार, अर्थ संकोच और अर्थ आदेश कोई शब्दे पहले सीमेत अर्थ में विस्तार हो गया है अर्त संकोछ कोई शब्द में विस्ती तर प्रयोंहें लगता है इसका अर्थ संकोछ को है उसे मूझांग अगी जाकि मुर्व मुर्व कि erzäh Arbeit के अर्थ का वाचक हो गया रथा देशों साहिं अर्थ परिवर्थन इसे विस्तार या संकोच नहीं होता अर्थ का बलकि अर्थ विल्कुल बदल जाता है जैसे वेद में असुर शब्द देवता का वाचक था परने तो बाद में है दैति का वाचक बन गया है इसे तो से आकाश वानी का अर्थ पहले दैवी वानी था अब उसका प्रयोग अखिल भारती रेडियो के लिए हो रहा है शब्दों का अर्थ परिवर्थित होते होते हैं कभी स्थूल से सूक्ष्म और कभी सूक्ष्म से स्थूल हो जाता है कभी सामाजिक द्रिश्टी से उपर उठ जाता है तो कभी उसका अपकर्ष हो जाता है जैसे सब्धे का सीधा अर्था सभा में बैठन स्लाइड में दिये वे बिंदों में से शाली विज्ञान और शब्द कोष आदि से आप लोग प्रहा परिशित भी होंगे और स्वाध्यन सामगरी में काफी विस्तार पुर्वक किये दिया हुआ है भाषा विज्ञान और अनुवाद पर भी बहुत विस्त्रित तथा है समाज भाषा विज्ञान वाली िकाइँ में भाषा और बोली कहनद खीर्ञा को स्पष्ट किया गया है और है commandments और हिंदी उर्दू चाने के संधर्ञा के विसे में भी मैंने पहले बताया है अब हाम सिक्षन की विदियों उत-देशिक इंदित भाषा प्रत्यक्ष विदी और संप्रेशन परक्ष शिक्षन तो इनमें व्याकरण विदी और व्याकरण अनुवाद विदी प्रत्यक्ष विदी इसलिए से मौकिक वार्त विदी भी कहा जाता है या भाषण शिक्षन की एक लोगप्री विदी के रूप में विक्सित हुई है तो कि इसमें भाषा के विशे में ना बताके भाषा सिधे सिधे सिखाई जाती है संप्रेशन पर एक भाषा शिक्षन भाषा सीखने से समंदित व्यावारिक पक्ष को और विक्सित करने के लिए संप्रेशन पर एक भाषा शिक्षन पद्धती सामने आई है इस शिक्षण में भाषा के मौकिक रूप और उसकी सामाजिक सांस्कितिक विशोष्टाओं को सीखने तथा उनके व्योहार पर बल दिया जाता है इस विदी के द्वारा भाषा शिक्षण के शित में समाज भाषा विज्ञान और सैली विज्ञान की सह बागिता बढ़ी है उद्देश केंद्रित भाषा शिक्षण भाषा का देता भाषा को किसी ने किसी उद्देश से सीखता है भाषा शिक्षण की आदुनिक विचारधरा ये मानती है कि शिक्षार्थी के उद्देश को प्रमुक्ता देनी चाहिए इसलिए भाषा शिक्षण आज उद्देश केंद्रित है मात्र भाषा, दूती भाषा और विदेशी भाषा तीनों ही इस्तमों पर भाषा शिक्षण के उद्देश निर्धारित किये गए हैं, जो इस प्रकार हैं सरजना अत्मक्षम्ता, दृष्टि की मुक्तिता, बुद्धी का विकास और व्यक्तुत्तु की सामाजिक्ता इन सभी के विकास के लिए भाषा शिक्षण कराया जाता है, ये भाषा शिक्षण के उद्देश्य हैं भाषा शिक्षण की प्रक्रिया में इन उद्देश्यों की पूर्ती भहत आसान नहीं होती है, इसमें समय समय पर बहुत सी बाधायां आती रहती हैं जो प्रहया मात्र भाशा तथा सीखी जाने वाली भाशा की संदचना में अंतर अथवा व्यतिरेक पर आधारित होती हैं। यदि सीखी जाने वाली भाशा की संदचना अध्यता की मात्र भाशा की संदचना से मेल खाती हैं। जाने के लिए तूटी विश्लेशन और अभ्यास का बड़ा महत्तु है। इनके लिए विशेश प्रकार की शिक्षण विदियों का प्रयोग किया जाता है। कि तूटी विश्लेशन के द्वारा भाशा अधिगम के वातावरन को, शिक्षन सामगरी को और शिक्षन विदि को पुनर गठित किया जा सकता है। जिससे कि भाशा शिक्षन के मूल लक्षियों और उद्देशियों की प्राप्ति की जा सके। कोई भी दो भाशाएं पुरूतर समान नहीं होती हैं, उनमें कुछ न कुछ भिनता रहती है। इसके कारण भाशा सीखने में कठिनाईएं आती हैं। इन कठिनाईएं को जानने के लिए भाशा शिक्षन के शित में व्यतिरेकी विशलेशन का प्रयोग किया जाता है। इसमें शुर्वत भाषा और लक्ष भाषा की तुलना क्याधार पर उनकी समांता और असमांता का निर्धारन होता है और लक्ष भाषा के व्याकरण तथा अध्यन सामगरी के निर्मान को प्रोचाहन दिया जाता है व्यतिरेकी विशलेशन और तुरूटी विशलेशन में इ चातरों की प्रगती जानने और उनकी कठनायों का निदान करने के लिए परीक्षन सामगरी के निर्माण में भी व्यतिरेकि विसलेशन महतपूंग हुमिका निभाता है। इसके बारे में दिटेल दिया हुआ आशेलम में, उससे आप पड़ सकते हैं। इस तरह से हम देखते हैं कि भाषा का भेतरीकी विशलेशन सन्वचनात्म भाषा विज्ञान पर आधारित है और भाषा दोष विशलेशन या तूटी विशलेशन च्वंश्की के उपागम पर आधारित है तूटियां भाषा अरजन की प्रक्रिया के सहज अंग हैं जिससे अधिकांश पर आपको बता दिया था आज यहां पर हम लोग आधुनिक-भारती भारती भाषंगों के उसके में थोड़ा सा फिर से देख लेते हैं पता पूर्वी इंदी और परश्रमी इंदि में अंतर के बारे में ढालेते हैं में पर्शमिंदी बंगाल भिःव उत्र प्रदेश मद्य प्रदेश इवन राजस्थां आते हैं इसके तिर्क पंजाब हर्याना हिमाचल प्रदेश भी इसके अंतरगत आते हैं गुजरात महाराष्ट भी इसके प्रमुक शेत्र हैं आदमिक भरती आरिवाशाओं को हम निम्न पांच भागों में बर्गी खृत कर सकत हैं उत्तरी वर्ग शिंधी लहंदा और मुजाबीस करन informing में गुजराति हैं मादय देशी गिचे राजस्थानी पुरॵी हिंदी और पहाड़िंडी महां कि पूर्वी वर्ग पोड़िया बंगला और असमिया भाषाएं माज ये निस में मराथी आती है है इसागी पंद्रहमी शताब्री तक भारती आरे भाशाएं आधुनिक काल में पदारपन कर चुकी थी, यह वही काल है जो आधुनिक खड़ी बोली हिंदी की प्रारम्बिक विकास का काल है, जब दक्नी के रूप में उसका दक्षिन भारत के प्राम्तों में विकास हो रहा था हिंदी शेत्र में उसका विकास इस समय ब्रज और अवधी के रूप में हो रहा था, पैशाची, शौरसेनी, महाराष्ट्री, अर्धमागदी एवं मागदी, अकुब्रश भाशाओं ने क्रम्शा, आधुनिक सिंधी, पंजाबी, हिंदी, राजस्थानी, गुजराती, मरा हैं, जो प्राय है, प्राकृत अकुब्रहन शादी में थी, किन्तु काल क्रम में उनमें कुछ बदलावा आ गए हैं, जैसे री, री का प्रयोग तत्सम शब्दों में है, किन्तु बोलने में यह स्वर न रहकर अब रा के साथ या उ का योग रह गया है, उत्तरी भारत की भ आदुने काले भाषाओं में अनेक भाषाओं से नई धुनिया आ गई हैं, जैसे प, ख, र, ज, फ, औ, आदी, लोग भाषाओं में इनका उचानुन इस रूप में नहीं हो पा रहा है, किन्तु शिक्षित वर्ग इनको बोलने का प्रयास करता है, शब्दों में अंतियम अ संयुक्त वेंजन आदी को छोड़कर प्रहा लुप्त हो गया है, जैसे राम अब, राम शब्द का मा प्रहा हलन्त बोला जाता है, इसी दर से अब, शब्द भाजल्दी में अब बोला जाता है, आदुनिक भाषाओं में द्विक्त वेंजन में से किवल एक वेंजन शेष रहे गया है, तो था पूर्व वरती स्वरों में शति पूरक दीर्गता आ गई है, यदा कर्म, कम, काम, अष्ट, अठ, आठ, अग्नि, अग्य, आग, मतला कर्म शब्द पहले कम हुआ और फिर काम हो गया, इसी तरह से अष्ट शब्द पाली त्यादी में अठ हुआ और हि पंजावी और सिंधी भाषाओं में इसके अपवाद मिलते हैं, उनने प्राकृत से मिलते जुलते रूप हैं, आधनिक भारती आरह भाषाओं में अपभ्रण्ष की तुल्णा में रूप कम हो गया हैं, जिससे भाषा सरल हो गई है, संस्कृत में कारक के तीनों वचनों मे चौबिस रूप बनते थे, लेकिन प्राकृत में ये रूप घटकर बाहर है रह गये, अपभ्रण्ष में ये रूप छे शेश बचे और आगे चलकर आधनिक आरह भाषाओं में इंका रूप केवल तीन या चार हो गया, आधनिक भाषाओं में क्रिया रूप भी काफी कम रह गये हैं, रचना की दृष्टी से संस्क्रित, पाली, प्राकृत आधी भाषा योगात्मक थी, लेकिन अपुर्ण्ष भाषा की प्रारम होने से लेकर आधनिक भाषाओं का रूप अयोगात्मक हो गया है, यह हो गया आधनिक भारती आरे भाषाओं के बारे में, अब पूर्वी हिंदी के पांच विभाषा या बोलियां है, खड़ी बोली, ब्रज, बांगरू, यानि हर्याणवी, कन्नोजी और बुंदेली, पूर्वी हिंदी और पूर्वी हिंदी में जो अंतर हैं, वे मुलता हैं इन दोनों की भगोलिक इस्तिती तथा इतिहास पर आधा खड़े थें, फश्ची मनी हिंदी पंजाबी, राजस्थानी, पहाडी, पूर्वी हिंदी के था मराथी वे मिचे पी बीचमें हैं, इसके एक ऐतिहासिक दूस्तिस Career पूर्वी हिंदी अर्ध मागधी से विक्सेत हुई है अता इन दोनों में उक्त दो भिंड मिन अपधन्षों की परमपरागत विशेष्टाओं का मिलना सौभाविक है पश्चिमी हिंदी और पूर्वी हिंदी में निमलिखित मुख्य तात्विक अंतर हैं धोनी रूपों में अंतर अगर हम द जाते हैं जैसे पश्चिमी हिंदी में बढ़ा भ्रज में बढ़ो और पूर्वी हिंदी में भळक पश्चिमी हिंदी की बढ़ा नौर्वी हिंदीтоб। जबकि पशीमी हिंदी में इनका उचारण ए और उ के समान होता है जैसे पश्मी हिंदी में कौन, पुर्वी हिंदी में कौन, पश्मी हिंदी में कैसा, कैसो, पुर्वी हिंदी में कैसा, कैसन, कारक रूप, इनमें अंतर देखें, करता कारक का मूल रूप पश्मी हिंदी में एक ही होता है, जैसे लड़का, घुड़ा, पुर्वी हिंदी में अनेक शब्दों के वायुकत दीरगरूप तथा वान वाले दीरगता रूप दीरगता रूप भी होते हैं जैसे लरिकवा लरिकमान गोडवा गोडवान पशिमी इंदी में आक अरांत कुल्लिंग का रूप करता में सुरक्षित रहता है किन्तु तिर्यक्व में एकारांत हो जाता है जैसे लड़के घुड़े आदी पूर्वी इंदी में करता रूप रहा अभिकारी होता है लड़ी का घुड़ा यह बदलता नहीं है सर्वनाम दोनों के सर्वनाम में काफी अंतर होता है पश्वी हिंदी की खड़ी बोली और ब्रज के संबंध वाचक सर्वनाम जो सो कौन आदी पूर्वी हिंदी में करमशा है जे जवन टे तवन के कवन आदी हो जाते हैं परसरग पेपसी दूसरी बात ये है कि पूर्वी इंदे में परसरग संग्यात्वा सर्मनाम रूपों के साथ जूड जाते हैं आकृती मुलत वरगिकरन इसे भाशा की संग्यात्मि Grand principles कहते हैं क्रिया रूप पुर्वी हिंदी और पुर्वी हिंदी के क्रिया रूपों की रचना में भी अंतर है पुर्वी हिंदी में भविशत काल के क्रिया रूप गा लगा कर बनते हैं जैसे मारूंगा मारोंगो पुर्वी हिंदी में हा लगा कर और बा लगा कर रूप बनते हैं जैस पूर्वी हिंदी का इस्थान शौरसेनी तिथा मागधी के वीच सिद्ध होता है। इतिहास और वर्त्मान संबंधी कुछ अन्न बिंदों को एक नजर देखिए। देवनागरी में लिखी हिंदी संग की राज भाषा है और राज की प्रयोजनों के लिए अंतराष्टी रूप वाले भारती अंक प्रयोग में लाए जाएंगे। 14 सितंबर 1949 हिस्वी को समिधान में हिंदी को राज भाषा और देवनागरी को राज लिपी घुशित किया गया। राज भाषा से तातपरे शासन के तीनों अंगों विधाईका, न्याय पालिका और कारे पालिका में प्रयुक्त होने वाली भाषा से है। समिधान के उप्त घुशना से हिंदी को राज भाषा का गौरव तो मिला, लेकिन हिंदी और हिंदुस्तानी का जो विबाद स्वतंता से पहले उठ खड़ा हुआ था, उसका अहिंदी भाषी राज्जियों ने लाब उठाया। महत्मा गांधी ने हिंदुस्तानी के माद्यम से हिंदी की एक सरल रूप रेखा तयार अवश्य की थी, बुरंतुक फार्सी और हिंदी लिपी के प्रश्ण ने इसे विपाधित कर दिया। यह वास्तों में अंग्रेजी सरकार की एक पूट नितिक चाल थी, जिसने हिंदी की इन दो शैलियों के बीच एक खाई बना कर छोड़ दी और भाषा को जाती उत्वीडन का साधन बनाया। परिणाम यह हुआ कि जिस हिंदी ने देश को राष्टी अंदोलन के समय एक सूत में बाधा था, इसके उपर चारों और से प्रहार आरम हो गए। इसके फलसरूप समयधान में ही 15 वर्षों अर्थात सन 1965 तक सरकारी कामकाज के लिए सह राजभाषा के रूप में अंग्रेजी को बनाय रखने का निर्ड़े हुआ। समयधान में हिंदी के साथ साथ देश की अन्य प्रांती भाषाओं के विकास और परिस्पर सहयोग की बात भी कही गई है। दूसरा चरण 1963 से 1967 तक का था इस चरण में राष्टी इस्तर पर हिंदी को राजभाषा का दर्जा देने के समद्ध में मतैक के ना होने के कारण कुछ संशोधन किये गए जिससे अंग्रेजी को अनिर्दिष्ट समय तक सहर राजभाषा के रूपने पनाय रखने का इस परकार भारत में समय दो राजभाषा हैं चल रहे हैं तीसरा चरण 1967 के बाद का है जिसके इंतरगत 1967 के राजभाषा दिनियों के आधार पर कार्यान्वाइन सम्दी विवित प्रयास किये जा रहे हैं अब आते हैं राष्ट भाषा इंदी की समय धाने किस्तिती पर किसी राष्ट में सरवाधिक प्रयुक्त होने वाली सर्माने भाषा है वहां की राष्ट भाषा होती है उसे शासन और जनता दोनों से मनता प्राप्त होती है उसी में देश का राजकाज होता है एक देश अथवा राष्ट के भिन्विन प्रांतों की लोग जो अलग-अलग भा प्रश्च के अपनी भाषा होती है जिसमें वह अपनी सभ्वेता संस्कृति धर्म चिंतनादी को व्यक्त करता है यही उसकी राष्ट भाषा कहलाती है जो वास्ता में इसकी आत्मा है वे सभी गुण इद्धिमान हैं जो किसी देश की राष्ट भाषा के लिए अपेक्षित हैं और उसकी लिपी देव नाजरी संसार की सबसे अधिक वैज्यानिक लिपी है लेकिन अगर राष्ट भाषा हिंदी की समविधानिक इस्तिति देखें तो मैं पता चलता है कि स्वतंत्र भारत के समिधान निर्माताओं में केवल राज कारिकी भाषा पर विचार किया और हिंदी को समिधान में केवल राज भाषा या संघी भाषा ही माना राष्ट भाषा के प्रश्म पर समिधान मोन बना रहा वस्ता राजनितिग्यों ने आजादी मिलते ही भाषा के प्रश्म को इतना उल्जा दिया कि हिंदी क्या भारत की राष्ट भाषा का प्रश्म ही नि इसलिए स्वतंत्ता के बाद अभिवक्ति के प्रतेक माध्यम ने हिंदी को सहजिता से स्विकार किया है। जैसे स्वतंत्ता के पश्यात हिंदी की सिती चाहे जितनी विवादासपत भारत देश में रही हो अंतराश्टी इस्तर पर उसका सम्मान बढ़ा है और हिंदी का अंतराश्टी सुरूप दिनों दिन निखरता जा रहा है जिसकी चर्चा हम पहले भी कर चुके हैं। मानकी करण के आवश्यक्ता के भी विशह में मैंने पहले तोड़ा बहुत बताया है अब विवेच अपाठीक्रम के तीसरे भाग हिंदी संदचना की ओर बढ़ते हैं। अब इस तीसरे भाग के सभी विद्वों पर चर्चा का समय नहीं है इन पर विश्थरिच चर्चा अगले वीडियो यख्यान में संभव होगी अभी केवल देवनादरी लिपी और मानकी करण पर चर्चा कर लेते हैं। देवनादरी लिपी इसके परिचे नामकरण उब्भो विकास, वेज्जानिक्ता, सीमाओं और संभावनाओं पर आपको तियारी करनी है और इससे आगे बढ़कर इसी के संदर में मानकी करण की चर्चा होगी। मनुष्य ने अपने विकास के क्रम में पिचारों की अभिवक्ती के लिए पहले भाषा का व्यवहार शुरू किया। फिर इस भाषा को स्थाइत तुरेने के लिए इसके लिखित रूप की आवशक्ता अनुभव की गई। प्राचीन भारती लिपियों के इतिहास को जानना जरूरी है। गदहे के ओट के समान। देखने में भद्धी होने के काण इसे नाम दिया गया होगा। कुछ विद्धानों के सार हिब्रू में खरोशेथ का अर्थ लिखावट है। उसी से प्राकृत चद्ध खरोश्ट बना और बाद में खरोश्टी के रूप में विक्सित हुआ। खरोश्टी लिपी दाएं से बाएं लिखी जाती थी। बाद में ब्राम्ही के प्रभाव से यह भी बाएं से दाएं दिखी जाने लगी। तीन सो इसा पूरव तक खरोश्टी लिपी बिलकुल लुप्ट हो गई और ब्राम्ही लिपी के उत्तर और दक्षिन भारत में अलग-अलग रूप विक्सित होना आरब हो गए। देव नागरी लिपी का विकास सीधे सीधे ब्राम्ही से नहीं हुआ। ब्राम्ही की उत्तरी और दक्षिनी जो दो शालिया विक्सित होई हैं। उनमें से उत्तरी शाली से पहले गुप्त लिपी फिर उसी से कुटिल लिपी का विकास हुआ। इस कुटिल लिपी से ही शा के सरवाधिक शेत्र में प्रचलित रही है। उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, महाराष्ट, राजस्थान, गुजरात, आधी प्रांतों में उपलब्द, शिजा लेखों, हस्त लेखों आधी में यही लिपी सबसे अधिक मिलती है। दीरे-दीरे उनका विकास होता गया और चौधेमी शताब्दी में आकर इस लिपी के वानों का वर्तमान रूप इस्थिर हो गया। नागरी लिपी के विकास की प्रिष्ट भूनी में उन प्रभावों का भी विशेश महत्त है जो इस पर पड़े हैं। यह इस प्रकार हैं। फार्सी के प्रभाव के प्रणाम सुरूप मुक्ते या बिंदु का प्रयोग शुरू हो गया। जैसे क, ख, ज, फ, आदे में। सभी स्वरों के लिए कुछ लोगों द्वारा केवल आ का प्रयोग मात्रा लगा के किया जाता है। जो कि मराठी प्रभाव है। कुछ लोग नागरी लिपी को शीरो रख्या के बिना लिखते हैं या गुजराती प्रभाव माना जा सकता है। ओ का प्रयोग अंग्रेजी के प्रचार के कारण ओफिस, कॉलेज आदी जैसे शब्दों में होने लगा है। पूर्ण विराम को छोड़कर शेष चिन जैसे अल्प विराम अर्धविराम, प्रश्ण वाचक चिन, विष्वाई आदी बोदक चिन, उद्धरण चिन आदी हमने अंग्रेजी से ग्रेण किये हैं। कुछ लोग तो पूर्ण विराम के स्थान पर भी खड़ी पाई ना देकर अंग्रेजी की तरह बिन्दू का प्रयोग करते हैं। इस देवनागरी लिपी भारत की प्रमुक लिपी रही है, संपूर्ण हिंदी साहित्य देवनागरी में लिखा जाता रहा है। अपने जन्मकाल से देवनागरी कला, संस्कृति, साहित्य एवन प्रशासन की लिपी रही है। भाशागत परिवत्नों को देवनागरी ने बड़ मात्रा एउंबण बुद Kenny के है लिए एक लिप ही लिपी चन्लस के लिए लिकरBox लेकिन हिंदि डेवρसनागरी के लिए एक ही लिपी चन्लस mai मात्रा है वन बोधक चिन्नों में अंतर यहां पर आ, आ, इ, इ जो स्वर लिखे जाते हैं उनको अलग लिखावट में लिखा जाता है और जब उनकी मात्रा लगती है तो मात्रा अलग होती है लिखने में तो इस तरह से मात्रा एवन बोधक चिन्न में अंतर होता है और मात्र जलता है इसमें दीवनागरी में वंपaky करती है देवनागरी लिपी उसमें समन्वय की विशेष्टा पाई जाती है अब हम आते हैं देवनागरी लिपी की सीमाओ पर देवनागरी लिपी में जहां आने विशेष्टा हैं वहीं कुछ समस्यां भी हैं जैसे एक रूपता का अभाव है कहीं कहीं जैसे छोटी की मात्र मिला कर एक नया लिपिछिन बन जाता है। को मिला कर एक नया लिपिचिन मन जाता है शीरो रेखा की समस्य जैसे धा और घा भा और मा इनमें शीरो रेखा के अंतर से किसी को कुछ पढ़ा जा सकता है धा को घा पढ़ा सकता है इसी तरह भा और माले में ब्रहम की सुति रहती है दो प्रकार के अक्षरों का प्रचलन कभ तो अगर खा लिखा जाए तो वो रहा और वा भी पढ़ा जा सकता है, इस तरह से भ्रह्म की स्थिति कुछ वाणों में है, अनेक वाण कई रूपहों में प्रच लेते हैं, जैसे रा है, रा क्या नेक रूप पाए जाते हैं, कभी यो किसी तरह लगाया आता है, कभी मुर्ध प्रतीक शब्द में दूसी तरह से लगा है, धर्म में मुर्धन रावा है, वो दूसी तरह लगा है, राष्ट्र में रा दूसी तरह से लगा हुआ है, तो इनके कान में समस्या आती हैं। मुद्रण कला के विकास के साथ ही छापे में भी कमिया दिखाई पड़ी, नए आविश्कार, लेखन, मुद्रण और टंक्रण कला के विकास के साथ ही ध्वनी चिन्मों का व्यज्ञानिक रूप भी बनाया जाने लगा, इस रिष्टी से देवनागरी में सुधारों का कुरम नेरंतर चल रहा है, जिनने हम मानकी करण के अंतरगत विवेचित कर सकते हैं। इससे भाषा अधिक इस्थिर हो जाती है, उसकी संप्रेशनियता में वृद्धी होती है, तथा उसका प्रयोग अधिक बोधिगम में हो जाता है। तो इस तरह के सुधारों में हम थोड़ा बहुत इस पर चर्चा करते हैं कि एक ही दोने के लिए कभी-कभी दो चिन जो देवनागरी लिपी में दिखाई देते हैं। तो इसलिए इसमें एक रूप्ता लाने का प्रयास किया इन समितियों ने अणा, धा, भा, ला, खा एक्तियादी के भी दो दो रूप दिखाई देते हैं। तो उसमें एकुट्ता लाने का प्रयास किया गया, उनमें इन कठणाईों को दूर करने के लिए भारत सरकार ने केंदरी हिंदी निदेशाले को मानक देवनागरी लिपी निर्धारित करने का काम सोपा है, और इस निदेशाले ने विद्वानों से विचार उमर्ष करके देवनागरी वानों का मानक रूप प्रस्तुत किया। तो जब सायुक्त लिखना होगा तो खड़ी पाई उसमें से हटा दी जाएगी। रा के लिए जो मानकिकन किया गया वो पहले जैसा बनान जाएगा। उसके तीनों रूप चलेंगे जो रा की मात्रा लगती है। का और फा के बारे में भी सायुक्तु एंजनमिन के लिखने के पर मानकिकन किया गया। शैत्रग ज्यान का वही रूप जो चल गहा था कि दो अक्शनों का मिलाके जो एक लिखा जयाता है वही चलेगा। यह निर्धारित किया गया इजनैंदीन दूरक अनुस्वार का मानकिकन दिया गया कि वरगी पंचम के दिखानी है हमें लीपी चिन द्वारा तो मात्रा वाले वर्णों में बिंदी लगाई जाएगी और जिन्में मात्रा नहीं है उनमें शिरो रेखा के ऊपर अनुनासिक का चिन चंद्रविंदू लगाया जाएगा कि जो अतह प्रातह फलता इत्याद ये संस्कित से आयोवए शब्द है उनमें विसर्ग बना रखा जाएगा और वाके जो हिंदी मों धळले हुए शब्द है जैसे संस्कित का दूख अन्य भारती है भाषाओं को भी देवनागरी में लिप्यंतरित करने का प्रयास किया गया वंकी कंण के अंतरगत और उन भाषाओं की विशिष दोनियों के लिए भी देवनागरी में चीन बनाये गए अता हम कैसकते हैं कि यह परिवर्धित देवनागरी वसुताद्द इधा के लिए इस प्रस्तुती करण के तीनों खंडों के अंतरगत बनने वाले महत्वपूर्ण दीर्ग एवं लगु उत्तरिय प्रश्ण यहां अलग-अलग प्रदर्शित किये जा रहे हैं। M.A.H.I.E. 103 भाषा विज्ञान के विद्यारतियों को सबसे पहले प्रथमभाग भाषा विज्ञान के सिध्धान पर प्रश्ण तयार करने हैं। यह देखिए भाषा विज्ञान के सिध्धान पर ये दीर को उत्तरिय प्रश्न हैं। लगबग 400 शब्दों में इन में से प्रतिक प्रश्ण को आपको करना है अब इसी खंड पर लगू उत्तर ये प्रश्ण देखिए इन प्रश्णों की शब्द सीमा 100 से 150 शब्द तक है मतलब दो पेज के आसपास आपको प्रश्ण पत्र में इन्हें लिखना होगा अब इसी खंड पर कुछ और लगू उत्तर ये प्रश्ण देखिए जो इस पहले खंड भाष्ण विज्ञान के सिद्धान पर महत्पूर्ण प्रश्ण है ये पाठक्रम के विभिन खंडों और इकाईयों को समाहित करते हुए बनाए गए है यहां यह बता देना जरूरी है कि भाष्ण विज्ञान महाई 103 के छात्र अपने पाठक्रम से देख कर विभिती एम तृती खंड से भी संबंदित प्रश्णों को नोट कर लें तब अध्यन शेत्र पूरा हो पाएगा महाई 104 हिंदी भाषा के छात्रों को जो महाई हिंदी के 33 समस्टर के छात्रों गे उन्हें यहां प्रस्तूत किये गए जृती और तृती दोनों भागों पर दिये गए प्रश्णों को तियार करना है ये देखिए दूसरे भाग के ये दीर प्रश्न है जो हिंदी भाषा इतिहास वर्तमान है सब्द सीमा वही रहेगी मतलब चार पेज के लगबग ये सबी प्रश्न त्यार करने होगे दूसरे भाग के ये लगू उत्तरी प्रश्ण है ये भी इसी दूसरे भाग पर कुछ और लगू प्रश्ण है विवेच्च पाठिवस्तु के तीसरे भाग हिंदी सनरचना पर ये सब दीर प्रश्ण है फिर देखे ये लगू प्रश्ण दिये गया है और ये देखे कुछ औ और लगू उत्तरी प्रश्ण हैं यहां यह भी बताना है कि बीए हिंदी के छटे सेमिस्टर के पार्टिकरम DCEHI4 हिंदी संरचना के विध्यारती यहां तृती खंड पर दिये गए दीर्ग एवं लगू उत्तरी प्रश्ण के आधार पर परीक्षा की त्यारी कर सकते हैं आज का यह वीडियो व्याख्यान मुखिता भाषा विज्ञान हिंदी भाषा एवं लिपी पर केंद्रेथ है इसलिए इस विशेवस्तु पर पहले कि 17 परीक्षा में आए हुए एक प्रश्ण पत्र का नमूना भी यह देखे प्रदर्शित किया जा रहा है अधिन्यास कारे आप लोग कर चुके हैं जिसका मुल्यांकन 30 अंकों के अंतरगत होता है शेश 70 अंक 17 परीक्षा प्रश्ण पत्र के लिए निर्धारित होते हैं इस नमूना प्रश्ण पत्र में आप लोग देख रहे होंगे कि कुल 3 घंड कहा खा तथा गा हैं लेकिन सत्र 2023 में NEP 2020 के दिशा निर्धेशों के नुरूप प्रश्ण पत्सम रचना में परिवर्तन किये गए हैं पहले जहां कुल 6 प्रश्ण करने होते थे अब कुल 10 प्रश्ण हल करने होंगे जिनमें 5 लग तथा 5 दीर गुत्तरी प्रश्ण होंगे खंड खा में 4-4 अंकों के 5 लगुत्तरी प्रश्ण होंगे जिनमें अत्वा वाले आंतरिक विकल्प रहेंगे इस प्रकार यह खंड का 4 गुणे 5 बरावर 20 अंकों का होगा इसमें प्रत्यक प्रश्ण का उत्तर लगबग 100 शब्दों में देना होगा खंड खा में 10-10 अंकों के 5 दीर उत्तरी प्रश्ण होंगे इनमें भी अत्वा वाले आंतरिक विकल्प दिये जाएंगे इस प्रकार यह खंड खा 10 गुणे 5 बरावर 50 अंकों का होगा इनमें प्रत्यक प्रश्ण का उत्तर लगबग 350 से 400 शब्दों में देना होगा इस तरीके से खंड का 20 अंक तथा खंड का 50 अंक दोनों में लाकर कुल 70 अंकों का आपका सत्रान परीक्षा प्रश्ण पत्र होगा 17 परीक्षा पत्र में प्रश्णों की संख्या अब ज्यादा हो गई है इसलिए परीक्षा में उत्तर लिखते हुए समय प्रबंधन बहुत सरूरी हो गया है प्रियास करें कि 10 से 12 मिनट में आप प्रत्येक लगू प्रश्ण का उत्तर लिखें और 20 से 25 मिनट के वी तर प्रत्येक दीर प्रश्ण का उत्तर लिखने में समर्थ हो सकें तभी प्रश्ण पत्र ठीक से हल कर पाएंगे आप सबी शिक्षार्थियों को स्वाध्याय एवं 17 परीक्षा के त्यारी के लिए मेरी शुब कामना है इसी के साथ मैं अपनी बात यही समाप्त करती हूँ आप सबी को बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार कर दो बहुत-बहुत